ओके, तो अब हम जो स्टार्ट करने जा रहे हैं वो है फंक्शनल BUDGET से रिलेटेड क्वेश्चन। आपको लगभग क्वेश्चन नंबर 9 से लेकर क्वेश्चन नंबर 19 या 20 तक आपको जो क्वेश्चंस मिलेंगे वो फंक्शनल BUDGET से रिलेटेड मिलेंगे। इसमें आपको इसका कॉन्सेप्ट हम ऑलरेडी देख चुके हैं, जिसमें हमने देखा है कि बेसिक यही फॉर्मेट रहता है। सबसे पहले तो आपको सेल्स BUDGET या तो क्वेश्चन में दिया रहता है या तो आपको फाइंड आउट करना रहता है, फिर उसी के बेस पर प्रोडक्शन BUDGET बनता है। देखो आपको यहाँ पर फर्स्ट लाइन में ही लिखा हुआ है, प्रोडक्शन BUDGET बनाते वक्त आपको सबसे पहले बजटेड सेल्स चाहिए रहता है, तो इसके बेसिस पर बजटेड प्रोडक्शन BUDGET बनता है। फिर प्रोडक्शन BUDGET के बेसिस पर हमारा रॉ मटेरियल परचेज BUDGET बनता है। ठीक है, ये क्या था? प्रोडक्शन BUDGET, ये क्या है? Purchase BUDGET, raw material purchase BUDGET। उसी तरीके से लेबर BUDGET होता है। तो ये हमारा जो है, ये हम इसे ऑलरेडी एक्सप्लेन कर चुकी हूँ मैं इसको, तो इसे मैं वापस एक्सप्लेन नहीं कर रही हूँ। आपको सिर्फ इतना जानना है कि ये हमारा क्या है, बेसिक फॉर्मेट है। और अभी जो हम क्वेश्चंस रीड करेंगे उसके क्वेश्चंस के अकॉर्डिंग हम क्या करेंगे, इस बेसिक फॉर्मेट में जो भी हमें वेरिएशंस होंगे वो करते जाएँगे। ठीक है, ये, ये जो फॉर्मेट बनाया हुआ है वो किसके लिए बनाया गया है, अगर हमारा प्रोडक्ट फिनिश गुड जो है वो अगर एक ही है और अगर हमारा जो उसमें रॉ मटेरियल लग रहा है वो भी अगर एक ही होगा तो ठीक है। तो अ-, हमारे क्वेश्चन में हो सकता है दो फिनिश गुड्स हो, तीन रॉ मटेरियल हो, तो अकॉर्डिंगली मतलब अलग-अलग सिचुएशंस आ सकती है, तो उसके हिसाब से हम हमारा फॉर्मेटिंग क्या करते जाएँगे, चेंज करते जाएँगे। ओके, तो अब हम आते हैं हमारा मेन क्वेश्चन रीड करते हैं, क्वेश्चन नंबर 9। तो क्वेश्चन नंबर 9 रीड करने से पहले हम उसका रिक्वायर्ड पोर्शन रीड कर लेंगे। तो रिक्वायर्ड पोर्शन रीड करेंगे तो सबसे पहला तो आपसे पूछा हुआ है calculate the number of units of product propose to be sell sold and selling price per unit. ठीक है, आपसे क्या पूछा है, नंबर ऑफ यूनिट्स आपको बताने हैं, कौन से नंबर ऑफ यूनिट्स जो कि propose to be sell, uh, sold. It means आपको ये सेल्स BUDGET बनाने के लिए बोल रहे हैं। सेल्स BUDGET की फिगर आपको नहीं दी गई है, तो BUDGET उन्होंने बनाने के लिए नहीं बोला, उन्होंने हमें नंबर ऑफ यूनिट्स कैलकुलेट करने के लिए बोला है जो कि आप सेल करने वाले हो। साथ ही साथ उन्होंने हमें सेलिंग प्राइस भी बोली हुई है। तो it means आपको प्रोडक्शन BUDGET बनाने से पहले आपको ये फिगर्स लानी है, तो आपके पास बजटेड यूनिट्स और बजटेड सेलिंग प्राइस होनी चाहिए जो कि आपके पास नहीं दी गई है। तो उसके लिए हमने ये देखा था कुछ तरीके होते हैं सेल्स को फाइंड आउट करने के लिए, न, जैसे कि टोटल कॉस्ट प्लस प्रॉफिट करते हैं तो हमें सेल्स मिलता है, तो उसमें वेरिएबल कॉस्ट फिक्स, टोटल कॉस्ट में क्या आता है, वेरिएबल कॉस्ट और फिक्स कॉस्ट दोनों आते हैं, उसमें ऐड करते हैं प्रॉफिट तो हमें क्या मिलता है, सेल्स मिलता है। ठीक है, तो इस तरीके से हम आ, क्या कर सकते हैं, नंबर ऑफ़ यूनिट्स निकाल सकते हैं या सेलिंग प्राइस। बेसिक फॉर्मेट जो था वो आपने दिमाग में रखना है। उसके बाद आपको बोला है production budget, production budget in units. ठीक है, आपको ये भी ध्यान से देखना है कि आपको इन यूनिट्स बोला है या इन रुपी वाइज बोला है। ठीक है, और मटेरियल परचेज बजट भी जो बोला हुआ है वो भी क्या है, इन यूनिट्स बोला हुआ है। इट मीन्स जो आपको निकालना है वो क्या क्या निकालना है, सबसे तो आपको सेल्स नंबर ऑफ जो आपने नंबर ऑफ़ यूनिट सोल्ड किए हैं और उसकी सेलिंग प्राइस पूछी है, उसके बाद प्रोडक्शन बजट पूछा है और तीसरा आपके पास मटेरियल बजट बोला है, वो भी आपको यूनिट्स में पूछे गए हैं। ओके, उसके बाद अब हम आते हैं मेन क्वेश्चन रीड करते हैं। आपके पास दी गई है D E F limited company जो है वो मैन्युफैक्चर कर रही है और सेल कर रही है single product and has estimated a sales revenue of three lakh ninety seven thousand sorry इन्होंने लैक्स में अमाउंट दी गई है three hundred ninety seven point eighty lakhs three ठीक है three hundred ninety seven point eighty lakhs का आपको क्या दिया गया है, सेल्स रेवेन्यू दिया गया है। ठीक है, तो हमारी कंपनी डी ई एफ लिमिटेड वो मैन्युफैक्चर करती है और सेल करती है सिंगल प्रोडक्ट। तो सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि हम फिनिश गुड्स कितने बना रहे हैं। तो उन्होंने सिंगल प्रोडक्ट बोला है, इट मीन्स हमारा एक ही प्रोडक्ट, एक ही फिनिश गुड है। एंड उन्होंने उसका सेल्स रेवेन्यू बताया गया है जो कि है three nine seven point eighty lakhs during the year based on twenty percent profit on selling price. ठीक है, और ये जो है सेल्स सेल्स रेवेन्यू जो है, सेल्स रेवेन्यू जो है ये किस तरीके से निकाला गया है, आपकी जो भी कॉस्ट होगी, कॉस्ट में हमने प्रॉफिट, ये जो प्रॉफिट ऐड किया है ना वो हमें दिया गया है twenty percent on selling price. ठीक है, इसमें हमने कुछ प्रॉफिट भी ऐड किया होगा, लेकिन ये प्रॉफिट का जो परसेंटेज दिया गया है वो हमें सेलिंग प्राइस के बेसिस पर दिया गया है। ठीक है, और अब आगे क्या इंफॉर्मेशन दी गई है, each unit of product requires 6 kg of material A and 3 kg of material B. देखो ईच यूनिट बोला है, हर एक यूनिट, ये जो हम बना रहे हैं ना सिंगल प्रोडक्ट, तो एक जो हमारा फिनिश गुड होगा उसमें ईच यूनिट, हर एक फिनिश गुड को बनाते वक्त हमें क्या रिक्वायरमेंट लग रही है, एक तो हमें मटेरियल ए के सिक्स के जी यूनिट्स लगेंगे और साथ ही साथ मटेरियल बी भी लगेगा हमें, उसके थ्री के जी यूनिट्स लगेंगे। तो इट मीन्स हमारा फिनिश गुड तो एक ही है, लेकिन हमारे रॉ मटेरियल दो टाइप्स के हैं। वो कौन से दो टाइप के रॉ मटेरियल है, एक तो मटेरियल ए, दूसरा है मटेरियल बी। ठीक है, और उनके हमें यूनिट्स भी बताएं केजी टर्म में कि कितने कितने हमें एक फिनिश गुड बनाने में कितने केजीज का ए लगेगा और कितने केजीज का बी लगेगा।
And processing time, processing time of 4 hours in machine shop and 2 hours in assembly shop. और हमें, हम, हमें आवर्स बताए गए हैं, आवर्स रिक्वायर्ड पर यूनिट। एक यूनिट फिनिश गुड बनाने के लिए हमें कितने आवर्स लगेंगे, ठीक है, आवर्स रिक्वायर्ड पर यूनिट। तो ए, आ, सबसे पहले तो आपको दो दिए गए हैं, एक तो असेंबली शॉप दी गई है, दूसरा मशीन शॉप दिया गया है, ठीक है। तो मशीन शॉप में आपको लग रहे हैं 4 आवर्स और असेंबली शॉप में लग रहे हैं आपको 2 आवर्स। तो दो मशीन्स दी गई है हमें और हमें बताया गया है कि एक यूनिट बनाने के लिए ए मशीन में, अ, मस, सॉरी, मशीन शॉप में कितने आवर्स लगने वाले हैं और असेंबली शॉप में हमें कितने आवर्स लगने वाले हैं। साथ ही साथ आपको बताया है factory overheads that are absorbed at a blanket rate of 20% on direct labour. आपको देखो ये ओवरहेड्स बताए गए हैं, ओवरहेड्स जो हम एब्जॉर्ब कर रहे हैं वो blanket rate 20% on direct labour, direct labour के 20% पर हम क्या कर रहे हैं, अ, हम, अ, एब्जॉर्ब करेंगे फैक्ट्री ओवरहेड्स को। तो अगर आप बहुत केयरफुली ध्यान दे रहे होंगे तो हमें देखो किस तरीके से इंफॉर्मेशन दी गई है। हमें सबसे पहले तो मटेरियल की इंफॉर्मेशन दी गई है, ये जो इंफॉर्मेशन दी गई थी ये मटेरियल की इंफॉर्मेशन दी गई थी, और ये जो मटेरियल है ये मटेरियल के बाद हमें दी गई है आवर्स की इंफॉर्मेशन, यानी कि लेबर की इंफॉर्मेशन दी गई है। उसके बाद हमें जो इंफॉर्मेशन दी गई है फैक्ट्री ओवरहेड, इट मीन्स ये सारे हमारे एक्सपेंसेस की हमें, अ, डिटेल्स दी गई है। मटेरियल क्या है हमारे लिए वेरिएबल एक्सपेंसेस होता है, लेबर भी हमारे लिए वेरिएबल एक्सपेंसेस होता है। फैक्ट्री ओवरहेड्स ये किसके ऊपर डिपेंड करता है, डायरेक्ट लेबर। इसका मतलब ये फैक्ट्री ओवरहेड जो है ये भी हमारे लिए क्या हो गया, वेरिएबल ओवरहेड हो गया। उसके बाद आपको selling and variable selling and distribution overhead दिए गए हैं। तो इसमें तो नाम में ही लिखा हुआ है वेरिएबल सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन, इसका मतलब ये भी क्या है, वेरिएबल एक्सपेंसेस है। और ये हमें बताया है rupees six per unit sold and, and उन्होंने बोला है fix selling and distribution overhead, यानी कि हमें फिक्स्ड ओवरहेड्स भी बताए गए हैं। फिक्स्ड ओवरहेड्स हमारे कितने हैं, fix selling and distribution overhead ये हमें बताए हैं रुपीज़ सेवन लाख ट्वेंटी थाउजेंड, ठीक है। तो अब तक की जो इन्फॉर्मेशन दी गई थी उसको अगर हम टेबल फॉर्म में लिखें तो देखो हमें क्या क्या दिया गया है। फर्स्ट लाइन में आपको सेल्स रेवेन्यू दिया गया था, आपको प्रॉफिट बताया दा-, गया था कि आप प्रॉफिट कितना चार्ज कर रहे हो, 20% ऑफ अ सेल्स। उसके बाद आपको बताया दा-, गया था कि आप मटेरियल एक यूनिट बनाने में, एक यूनिट फिनिश गुड हम बना रहे हैं तो एक सिंगल फिनिश गुड ही हम बना रहे हैं, तो उसमें जो मटेरियल लगने वाला है तो दो टाइप्स के मटेरियल लगेंगे, एक तो ए, दूसरा है बी। ए वाला लगेगा आपको सिक्स के जी, बी वाला लगेगा थ्री के जी। उसके बाद आवर्स रिक्वायर्ड पर यूनिट, दो, एक तो मशीन शॉप है, दूसरा असेंबली शॉप, यहाँ बहुत लाइट में आया हुआ है तो आपको दिख रहा होगा, असेंबली शॉप है, मशी-, मशीन शॉप है।
तो मशीन शॉप में आपको एक यूनिट को हम दो मशीन्स में प्रोसेस करते हैं। तो पहली जो मशीन है, मशीन शॉप है, उसमें फोर आवर्स लगते हैं और असेंबली शॉप में आपको टू आवर्स लगते हैं, ठीक है। आपको देखो नीचे ना परचेज प्राइस दी गई है, अदर रिलेवेंट डिटेल्स में आपको मटेरियल ए की परचेज प्राइस दी गई है, मटेरियल बी की परचेज प्राइस दी गई है। तो अगर हम मटेरियल की प्राइस को इन ये जो सिक्स के जी है ये क्या है, प्राइस पर के जी है, तो multiply by number of K G से करेंगे तो एक यूनिट में हमें कितना परचेज रॉ मटेरियल लगने वाला है, रॉ मटेरियल का कॉस्ट एक यूनिट का मिल जाएगा। उसी तरीके से बी यूनिट का भी हमें क्या दिया गया है, बी मटेरियल का भी एक के जी के हिसाब से हमें क्या दिया गया है, प्राइस बताई गई है। तो हम थ्री के जीज यूज़ कर रहे हैं तो टेन इंटू थ्री करेंगे तो थर्टी के जीज का मुझे एक यूनिट बनाने में, एक यूनिट फिनिश गुड बनाने में मटेरियल बी का खर्चा कितना आएगा, थर्टी। उसी तरीके से मुझे लेबर रेट भी दिए गए हैं। देखो आपको ऊपर क्या दिया गया था, लेबर आवर्स दिए गए थे, और तो यहाँ पर आपको जो रेट दिया गया है ये पर आवर दिया गया है। तो अगर आप इनसे मल्टीप्लाई करोगे, ये मशीन शॉप का दिया गया है तो फोर्टीन इंटू फोर करोगे तो आपको क्या मिल जाएगा, आपको मिलेगा एक फिनिश गुड बनाने के लिए मशीन शॉप की कितनी कॉस्ट आएगी। एक यूनिट की कॉस्ट हम निकाल रहे हैं, ठीक है, बिकॉज ये जो आवर्स है ये एक यूनिट के लिए लगने वाले हैं। साथ ही साथ असेंबली शॉप के भी आवर्स आपको दिए गए हैं, सेवन आवर्स दिए गए हैं, तो सेवन आवर्स ये हमारी मशीन सॉरी असेंबली शॉप है, तो seven hours into seven rupees, sorry seven rupees per hour दिए गए हैं, तो seven rupees into two hours करेंगे तो फोर्टीन रुपीज़ आएंगे। तो एक यूनिट बनाने के लिए मुझे फोर्टीन रुपीज़ का खर्चा लग रहा है असेंबली शॉप के लिए। तो इट मीन्स इन दोनों इंफॉर्मेशन को कंबाइंड कर कर हमें क्या मिल रहा है, हमें मिल रहा है परचे मटेरियल की प्राइस मिल रही है, मटेरियल परचेज प्राइस, और यहाँ से हमें मिल रहा है लेबर के लेबर चार्जेस मिल रहे हैं। उसके बाद हमें फैक्ट्री ओवरहेड्स तो दिया ही गया है। जैसे ही मुझे यहाँ लेबर के चार्जेस मैं निकाल लूँगी तो उस पर मैं ट्वेंटी परसेंट से मल्टीप्लाई करूँगी तो मुझे क्या मिल जाएगा, मुझे मिल जाएगा फैक्ट्री ओवरहेड्स, ठीक है। तो ये तीनों भी मेरे लिए क्या हो गए, देखो मटेरियल के बाजू में मैंने लिखा है वेरिएबल, लेबर भी वेरिएबल, फैक्ट्री ओवरहेड भी वेरिएबल। उसके बाद आपको sell variable selling and distribution overhead दिया गया है। ये तो वैसे भी हमें पर यूनिट सोल्ड यानी कि एक यूनिट फिनिश गुड बनाने के लिए हमें खुद ही उन्होंने बताया है कि इतना सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन ओवरहेड लगेगा।
साथ ही साथ फिर उन्होंने हमें बताया है fixed fixed selling and distribution overhead. याद रखना ये जितने भी हमने निकाले material, labour, fixed overhead, selling and distribution overhead, ये पहले जो हमने चार निकाले ये चारों भी वेरिएबल नेचर के थे और ये चारों भी हम per unit of finish good, एक यूनिट फिनिश गुड बनाने के लिए कितनी कॉस्ट आई, तो पर यूनिट के लिए सारी कॉस्ट हम निकाल रहे थे। सारी कॉस्ट का जो भी डेटा दिया गया था ये पर यूनिट का डेटा दिया गया था। लेकिन ये जो fixed selling and distribution overhead है, ये फिक्स्ड वाला जो ओवरहेड है ये हमें टोटल अमाउंट बताई गई है, पर यूनिट नहीं बताई। ये क्या बताई गई है, टोटल बताई गई है, ठीक है। और अब आपको क्या दिया गया है, साथ ही साथ आपको क्या दिया गया है, अब आपको डिटेल्स दी गई है फिनिश्ड स्टॉक की, इसका मतलब ये फिनिश गुड्स की डिटेल दी गई है और ये दी गई है आपको रॉ मटेरियल्स की डिटेल, ठीक है। दोनों में भी आपको क्या दिया गया है, ओपनिंग स्टॉक, क्लोजिंग स्टॉक, ठीक है। Opening stock, closing stock, raw material का भी दिया गया है और साथ ही साथ फिनिश गुड्स का भी दिया गया है। तो सबसे पहले बात उठती है कि हमें निकालना क्या था, नंबर ऑफ यूनिट्स निकालने थे that are propose to be sold and हमें सेलिंग प्राइस पर यूनिट निकालनी थी। तो देखो हमारे पास हमने फॉर्मेट में मैंने आपको बताया था बेसिक हमारा अप्रोच क्या होता है, टोटल कॉस्ट प्लस प्रॉफिट करो तो आपको सेल्स मिल जाता है। तो अगर आपको ये क्वेश्चन अभी हमने पढ़ा कि हमारे पास सेल्स रेवेन्यू टोटल तो मुझे पता है, साथ ही साथ मुझे टोटल प्रॉफिट भी उन्होंने दिया गया, सॉरी टोटल प्रॉफिट नहीं दिया, मुझे प्रॉफिट ऑन सेल्स भी दिया गया है, प्रॉफिट का परसेंटेज मुझे दिया गया है सेल्स के ऊपर, सेल्स के बेसिस पर, ठीक है। अब बात उठती है फिक्स्ड टोटल कॉस्ट। तो टोटल कॉस्ट के अंदर दो कॉस्ट आती है, एक तो वेरिएबल आती है, दूसरा आती है फिक्स्ड कॉस्ट। तो आपको अगर ध्यान में होगा तो वेरिएबल कॉस्ट जो मुझे दी गई थी वो पर यूनिट दी गई थी और जो फिक्स्ड कॉस्ट दी गई थी मुझे वो टोटल दी गई थी। तो अब आपको अप्रोच कैसे फॉलो करना है, आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले तो सबसे पहले अगर आप देखोगे तो हमारा अप्रोच कुछ इस तरीके से रहेगा। हम क्या करेंगे, सबसे पहले तो कैलकुलेट करेंगे टोटल वेरिएबल कॉस्ट, ठीक है। टोटल वेरिएबल कॉस्ट किस तरीके से कैलकुलेट की जाएगी, देखो पर यूनिट की कॉस्ट का तो डिटेल दिया गया है, calculation of variable cost per unit अगर हमें निकालना हो तो मैंने आपको बताया कि डायरेक्ट मटेरियल आपको दिया गया है, मटेरियल दिया गया था और उसके साथ आपको मटेरियल की प्राइस भी दी गई थी, लेबर का आपको रेट भी बताया था और आवर्स भी बताया था, फैक्ट्री ओवरहेड पर यूनिट भी बताया था आपको और कि आप ये तो किसके बेसिस पर था, डायरेक्ट लेबर के बेसिस पर ही था। और variable selling and distribution overhead जो आपको बताए थे वो ऑलरेडी पर यूनिट बताए थे, तो आप तो टोटल वेरिएबल कॉस्ट तो हम कैलकुलेट कर ही सकते हैं।
लेकिन जो फिक्स्ड एक्सपेंसेस दिए गए थे वो टोटल दिए गए थे। तो देखो अब आपका अप्रोच कैसे आएगा, आपको निकालना क्या है, number of units to be sold, number of units to be sold निकालनी है। तो हमें क्या करना पड़ेगा, मुझे कैलकुलेशन कैसे करूँगी, सेल्स रेवेन्यू मुझे दिया गया है minus desired profit on sales करूँगी तो मुझे क्या मिल जाएगा, एस्टिमेटेड टोटल कॉस्ट मिल जाएगी। देखो ये मैंने कैसे निकाला, देखो ये जो मेरा अब फॉर्मूला था इसमें से मुझे सेल्स पता है, प्रॉफिट पता है, तो मैंने क्या किया, ये प्रॉफिट इस साइड लेकर गई तो माइनस साइन में प्रॉफिट आ जाएगा। ठीक है, तो sales minus profit, total cost is equals to sales minus profit हो जाएगा। Total cost is equals to sales minus profit. ठीक है, तो वही हमने किया हुआ है यहाँ पर, total profit sorry total revenue, sales revenue जो भी एस्टिमेटेड मुझे क्वेश्चन में दी गई है उस पर डिज़ायर्ड प्रॉफिट का परसेंटेज भी दिया गया है, वो लेस करूँगी तो मुझे एस्टिमेटेड टोटल कॉस्ट मिल जाएगी। ठीक है, जैसे ही मुझे टोटल कॉस्ट मिल गई उसमें से मुझे टोटल फिक्स्ड एक्सपेंसेस पता है। ठीक है, टोटल फिक्स्ड एक्सपेंसेस लेस करूँगी तो मुझे क्या मिल जाएगी, टोटल वेरिएबल कॉस्ट मिल जाएगी। तो आपके पास टोटल वेरिएबल कॉस्ट है और आपके पास वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट भी है, तो आप सिंपली क्या करोगे, टोटल वेरिएबल कॉस्ट जो आप आपने यहाँ पर निकाली ए वाले पॉइंट में, आप डिवाइड करोगे वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट से, ये जो आपने बी वाले पॉइंट में निकाला, तो आपको क्या मिल जाएगा, नंबर ऑफ यूनिट सोल्ड। और एक बार आपको नंबर ऑफ यूनिट सोल्ड मिल गए तो आपका जो एस्टिमेटेड सेल्स रेवेन्यू था ये दिया गया है और ये नंबर ऑफ यूनिट्स हमने फाइंड आउट कर लिए, इससे अगर मैं डिवाइड करती हूँ तो मुझे क्या मिल जाएगी, sales selling price per unit मिल जाएगी। ठीक है, तो मेरा फर्स्ट क्वेश्चन इस तरीके से सॉल्व हो जाएगा। तो हम आते हैं फटाफट से हम आंसर देखेंगे अपना। तो देखो हमारे आंसर में सबसे पहले तो क्या किया गया है, total variable cost find out किया गया है। फिर यहाँ पर फाइंड आउट किया गया है statement showing variable cost per unit. फिर उसके बाद हमने क्या किया, यहाँ पर देखोगे अगर आप तो नंबर ऑफ यूनिट सोल्ड आपको निकालने हैं, तो हमारा फॉर्मूला क्या है, total variable cost divided by variable cost per unit. ठीक है, फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर देख लेते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या था, नंबर ऑफ यूनिट सोल्ड और सेलिंग प्राइस पर यूनिट। तो हमने अभी अभी फॉर्मेट देख लिया, हमें क्या करना पड़ेगा, total number of variable cost निकालना पड़ेगा और वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट निकालना पड़ेगा।
इस, इन दोनों को हम अगर डिवाइड करेंगे, total variable cost divided by variable cost per unit करूँगी तो मुझे नंबर ऑफ यूनिट सोल्ड मिल जाएंगे। ठीक है, तो इस तरीके से मुझे क्या मिल जाएगा, नंबर ऑफ यूनिट सोल्ड मिल जाएगा। और एक बार मुझे नंबर ऑफ यूनिट सोल्ड मिल गया तो दूसरा स्टेप क्या किया मैंने, सेलिंग प्राइस पर यूनिट निकालनी थी, तो total sales value divided by number of unit sold करूँगी। ये जो मैंने यहाँ पर निकाला था उसे नंबर ऑफ यूनिट से सोल्ड करूँगी तो मुझे सेलिंग प्राइस पर यूनिट मिल जाएगी। तो अब हम क्या करते हैं, फटाफट से हमारे फॉर्मेट में, अ, सब्सटीट्यूट करते हैं वैल्यूज़। हमने कैसे, किस तरीके से वेरिएबल कॉस्ट निकाली थी, टोटल वेरिएबल कॉस्ट। सबसे पहले तो आप एस्टिमेटेड सेल्स रेवेन्यू आपको क्वेश्चन में दिया गया है, सेल्स रेवेन्यू दिया गया है आपको, अ, three lakh three, अ, three three nine seven point eight lakhs आपको दिया गया था। ठीक है, three ninety seven point eight lakhs. तो आपने देखो वहाँ पर आपको पॉइंट्स में दिया गया था, आपने यहाँ पर लैक्स में लिखी हुई है पूरी अमाउंट। उसके बाद आपको दिया गया था डिसाइड प्रॉफिट मार्जिन, ये सेल्स के ऊपर ही था आपका ट्वेंटी परसेंट। तो आपने इस अमाउंट का ट्वेंटी परसेंट लिया तो ये वाली अमाउंट आई, आ गई हमारी seventy nine lakh fifty six thousand. तो इससे लेस करने के बाद सेल्स में से आप प्रॉफिट लेस करोगे तो आपके पास क्या बच गई, टोटल कॉस्ट बच गई। ये क्या है हमारी एस्टिमेटेड टोटल कॉस्ट। ठीक है, उस टोटल कॉस्ट में से आप, आपके पास क्वेश्चन में दिया गया था fixed selling and distribution overhead. तो देखो यहाँ पर आपको fixed selling and distribution overhead दिया गया है, ये आपको दिया गया था सेल्स रेवेन्यू। तो सेल्स रेवेन्यू में से आपने ये प्रॉफिट का परसेंटेज लेस किया तो आपको क्या मिला, टोटल कॉस्ट। टोटल कॉस्ट में से आपने फिक्स्ड एक्सपेंस लेस कर दिए तो आपको क्या मिल गया, टोटल वेरिएबल कॉस्ट। ठीक है, तो टोटल वेरिएबल कॉस्ट मिल गया। साथ ही साथ अब मुझे क्वेश्चन में वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट निकालने का डेटा भी दिया गया है। सबसे पहले तो मटेरियल की बात करते हैं। मटेरियल आपको ए सिक्सटीन पर के जी और हम कितना यूज़ करने वाले हैं, सॉरी मटेरियल ए हम यूज़ करने वाले हैं सिक्स के जी, तो सिक्सटीन इंटू सिक्स करेंगे और बी मटेरियल की बात करें तो टेन इंटू थ्री करेंगे। आप एक ही फिनिश गुड बना रहे हो तो आपको एक ही वर्टिकल कॉलम बनाना पड़ेगा। ठीक है, एक ही कॉलम बनाना पड़ेगा बिकॉज एक ही फिनिश गुड है, हमें उसकी क्या करनी है, वेरिएबल कॉस्ट निकालनी है। तो आपका डायरेक्ट मटेरियल हम उसमें दो मटेरियल्स यूज़ कर रहे हैं, ए एंड बी। उसका हम जो, अ, केजीज़ में यूज़ करें वो है सिक्स के जी, थ्री के जी और उनकी हमें प्राइस दी गई है पर के जी, उसे मल्टीप्लाई किया तो हमें क्या मिल गई, हमें वैल्यूज़ मिल गई। वेरिएबल कॉस्ट है ये हमारी जो कि हमें per unit of finish good मिली है, ये हमें per unit of finish good मिली। अब नेक्स्ट हमें दिया गया था लेबर रेट। लेबर रेट आपको दिया गया है मशीन शॉप। मशीन शॉप्स में हम कितना आवर्स यूज़ कर रहे हैं, फोर आवर्स इन मशीन शॉप, तो फोर्टीन इंटू फोर आवर्स करेंगे। एंड साथ ही साथ असेंबली शॉप का आपको रेट कितना दिया गया है, रुपीज़ सेवन पर आवर, और हम कितने आवर्स लगा रहे हैं असेंबली शॉप में? टू आवर्स। तो इससे आपको क्या मिल जाएगा, एक ही फिनिश गुड में हम दो मशीन्स में प्रोसेस कर रहे हैं और दोनों मशीन्स में आपको आवर्स दिए गए थे और आपको रेट दिया गया था। तो आवर्स मल्टीप्लाई बाय रेट करेंगे तो मुझे कॉस्ट मिलेगी, वेरिएबल कॉस्ट है, ये लेबर कॉस्ट भी क्या होती है, वेरिएबल कॉस्ट होती है, तो ये दोनों भी मुझे मिल गई। साथ ही साथ आपको फैक्ट्री ओवरहेड बोला था कि जितना आपका लेबर कॉस्ट है, तो लेबर कॉस्ट तो दो है मेरे, एक तो मशीन शॉप से, असेंबली शॉप से, तो इन दोनों को मिलाकर उसका ट्वेंटी परसेंट लूँगी, ठीक है। तो ट्वेंटी परसेंट लूँगी तो ये आ गई। आपको एक बार शो कर देती हूँ, आपको fixed overhead, fixed over sorry factory overhead, fixed overhead नहीं है, आप गलती से इसको फिक्स्ड ओवरहेड पढ़ नहीं लेना, ये क्या है, फैक्ट्री ओवरहेड। तो फैक्ट्री ओवरहेड क्या था, twenty percent of direct labour. तो डायरेक्ट लेबर हमने यहाँ पर निकाला, उसका ट्वेंटी परसेंट ले लेंगे। ये फैक्ट्री ओवरहेड है हमारा twenty percent of direct labour. ये डायरेक्ट लेबर हमने फिफ्टी सिक्स और फोर्टीन निकाला था, उसका ट्वेंटी परसेंट ले लिया। उसके बाद हमें दिया गया था क्वेश्चन में variable selling and distribution overhead, और ये ऑलरेडी पर यूनिट दिया गया था, यानी कि एक फिनिश गुड के लिए हमें इतना सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन एक्सपेंस लगता है सिक्स रुपीज़। तो टोटल हमने किया तो टू हंड्रेड एंड सिक्सटीन आता है। तो हम क्या करेंगे, ये जो अमाउंट आई है हमारी three crore eleven lakh four thousand divided by two one six करेंगे। तो ये देखो यहाँ पर हमने किया तो हमें नंबर ऑफ़ यूनिट्स मिल गए। नंबर ऑफ़ यूनिट्स जो मिले, अब आपके पास सेलिंग प्राइस पर यूनिट निकालना है तो टोटल सेल्स रेवेन्यू जो आपको क्वेश्चन में दिया गया था divided by number of units जो अभी आपने निकाला, तो आपको क्या मिल जाएगी, सेलिंग प्राइस पर यूनिट मिल जाएगी। तो इस तरीके से हमारा फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर तो निकल गया। दूसरा हमें बताना है प्रोडक्शन बजट। तो मैंने बताया था प्रोडक्शन बजट किसके बेसिस पर बनता है, सेल्स के बेसिस पर। तो एक बार आपको नंबर ऑफ क्वांटिटी यूनिट्स पता चल गए और यहाँ पर आपको कितने वर्टिकल कॉलम्स बनाने रहते हैं, मैंने बताया था प्रोडक्शन बजट जो बनता है वो फिनिश गुड के बेसिस पर बनता है। तो यहाँ पर हमारा एक ही फिनिश गुड है तो हमारा वर्टिकल कॉलम कितने बनेंगे, एक ही वर्टिकल कॉलम बनेगा। और उसमें अभी अभी जस्ट हमने सेल्स के यूनिट्स निकाले हैं तो वो सेल्स के यूनिट्स निकालेंगे हमने जो आंसर वन में निकाला, ऐड करेंगे हम क्लोजिंग स्टॉक। तो देखो फिनिश स्टॉक का, फिनिश गुड्स का हमें क्लोजिंग स्टॉक यहाँ पर दिया गया है, तो ऐड करेंगे क्लोजिंग स्टॉक, लेस करेंगे ओपनिंग, ओपनिंग स्टॉक भी आपको दिया गया है ट्वेंटी फाइव थाउजेंड। याद रखना प्रोडक्शन बजट में सारी जो फिगर्स ली जाती है वो फिनिश गुड से रिलेटेड ले, ले रहे हैं हम, ठीक है। तो सबसे पहले तो स्टार्टिंग कहाँ से होती है, सेल्स से। तो सेल्स नंबर ऑफ यूनिट्स जो हमने सेल करने हैं, मैं देखो लॉजिक एक्सप्लेन नहीं कर रही हूँ, लॉजिक ऑलरेडी मैं एक्सप्लेन कर चुकी हूँ, बार बार लॉजिक एक्सप्लेन करने से कोई फ़ायदा नहीं। तो इतने यूनिट सेल करेंगे, ये देखो यहाँ पर नंबर ऑफ यूनिट्स मैंने निकाले, ऐड हमने किया क्लोजिंग स्टॉक थर्टी थाउजेंड लेस करूँगी तो ये मेरी टोटल रिक्वायरमेंट आ गई ऐड करने के बाद। उसमें से लेस किया opening stock, opening stock less करने पर मुझे क्या मिल जाएगा, रिक्वायर्ड प्रोडक्शन मिल गया। ठीक है, तो क्वेश्चन टू का भी आंसर मेरा आ गया। ये इन टर्म्स ऑफ यूनिट्स उन्होंने बोला था, तो इन टर्म्स ऑफ यूनिट्स हमने आंसर निकाला। अब बात उठती है रॉ मटीरियल परचेज बजट की। तो परचेज बजट जो बनता है, देखो material purchase budget, material purchase budget मतलब ही क्या, ये रॉ मटेरियल कर बे-, के बेसिस पर बनता है। और हमारे रॉ मटेरियल कितने हैं, दो रॉ मटेरियल है, एक तो ए दूसरा है बी। तो इसका मतलब ये जब हम कैलकुलेशन करेंगे तो हमें दो वर्टिकल कॉलम्स बनाने पड़ेंगे। ठीक है, टू वर्टिकल कॉलम्स बनाने पड़ेंगे। तो सबसे, और ये जो, अ, मटेरियल परचेज बजट बनता है ये किसके बेसिस पर बनता है, प्रोडक्शन यूनिट्स के बेसिस पर। तो देखो ये हमारे प्रोडक्शन यूनिट्स है, तो प्रोडक्शन यूनिट्स के बेसिस पर, और हमने कितने वर्टिकल कॉलम्स बनाए हैं, दो, मटेरियल ए मटेरियल बी, और ये है हमारा पर्टिकुलर्स कॉलम। तो सबसे पहले हमें क्या करना पड़ता है, सबसे पहले तो आपका जो आपको यूनिट्स प्रोड्यूस करने हैं, तो इतने मुझे यूनिट्स प्रोड्यूस करने हैं वन लाख फोर्टी नाइन थाउजेंड। सबसे पहले तो आपको रिक्वायरमेंट निकालनी पड़ती है कि आपको कितने यूनिट्स रिक्वायर्ड है, ठीक है, कितने यूनिट्स रिक्वायर्ड है रॉ मटेरियल के। तो ये टोटल इतने यूनिट्स बनाने, आपने देखा था कि एक फिनिश गुड बनाने के लिए मुझे जो ए मटेरियल है वो सिक्स के जी लगता है। इसका मतलब one lakh forty nine thousand units बनाने के लिए मुझे कितना रॉ मटेरियल कर, लगेगा, तो मैं कैसे निकाल लूँगी, one lakh forty nine thousand units into six करना पड़ेगा। तो इतना रॉ मटेरियल मुझे रिक्वायर्ड है। उसी तरीके से मटेरियल बी में मुझे थ्री यूनिट्स पर के जी, मतलब एक यूनिट बनाने के लिए, एक यूनिट फिनिश गुड बनाने के लिए मुझे थ्री के जी रॉ मटेरियल लगता था। तो total one lakh forty nine thousand units बनाने के लिए मुझे कितना रॉ मटेरियल लगेगा, मल्टीप्लाई करूँगी तो मुझे four lakh forty seven thousand इतना रॉ मटेरियल रिक्वायर्ड रहेगा। ओके, तो इतना रॉ मटेरियल रिक्वायर्ड रहेगा। तो अब ये मुझे रिक्वायरमेंट है, अब मैं ऐड करूँगी अपना कुछ क्लोजिंग बैलेंस। क्लोजिंग बैलेंस मुझे क्वेश्चन में देखो दिया गया था, क्वेश्चन में मुझे यहाँ पर क्लोजिंग बैलेंस दिया गया, क्लोजिंग स्टॉक मटेरियल ए का एटी थाउजेंड, मटेरियल बी का फिफ्टीन थाउजेंड, साथ ही साथ ओपनिंग स्टॉक भी दिया गया है seventy five thousand, forty, forty thousand. तो eighty thousand, fifty five thousand, seventy five thousand, forty thousand. यहाँ पर देखो एटी थाउजेंड, फिफ्टी फाइव थाउजेंड, ये क्या है क्लोजिंग स्टॉक, और ओपनिंग स्टॉक लेस किया हमने सेवेंटी फाइव थाउजेंड, फोर्टी थाउजेंड। तो हमें क्या मिल गई, हमें मिल गई quantity to be purchased, quantity to be purchased मिल गई।
हमने इसका लॉजिक मैं ऑलरेडी एक्सप्लेन कर चुकी हूँ, तो अब मैं बार-बार एक्सप्लेन नहीं कर रही हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा ये वाला क्वेश्चन कंप्लीट होता है जो कि बहुत ही सिंपल था, बिकॉज इसमें हम एक ही फिनिश गुड प्रोड्यूस कर रहे थे और रॉ मटेरियल हमारे दो थे, ठीक है। आपने बहुत केयरफुली पढ़ना है कि आपको जो बजट निकालने के लिए बोला है तो वो आपको इन टर्म्स ऑफ यूनिट्स बोला है कि इन टर्म्स ऑफ रुपी बोला है, ठीक है। तो ये आंसर हमारा कंप्लीट होता है। Thank you so much.